भोले भाले किसान अधिक उत्पादन के लालच में फस कर रासायने खादवा कीट नाशकों का प्रियोग करने लगे। बैलों की जगा ट्रेक्टर से जुताई होने लगी। शुरुवात में कम रासायने खादों के प्रियोग से अधिक उत्पादन हुआ। धीरे धीरे रासा रोगवा केटों से फसल की सुरक्षा के लिए और अधिक केटनाशकों का प्रियोग होने लगा। रोगवा केटनाशकों के कारण खादान भी विशाक्त हो गई तथा जलवायू भी प्रदुशित हो गई जिसके कारण मानव पशुपक्षियों के स्वास्थे पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ा जिसका परिणाम आपकी सामने है। सबसे पहले जल को प्रदुशित कर भूमी के अंदर उपस्थित केचूए वा सूक्ष्म जिवानों को मार देता है। ये बात सभे किसान अच्छी तरह से जानते हैं कि केचूए वा अन्य सूक्ष्म जिवानों भूमी की उर्वरा शक्ती को बढ़ाने के लिए अतियावश्यक होते हैं। विशाक्त रसायन के कारण इनकी मृत्यू हो जाने से भूमी की उर्वरा शक्ती नश्ट हो जाती है। तथा भूमी कठोर होकर बंजर होने लगती है। रसायने खादों के विशाक्त रसायन पानी के माध्यम से अन्य खनीजों के साथ फसल के अंदर पहुँचकर फसलों को विशाक्त बना देते हैं। बाद में जब खादान के रूप में मनुष्य या अन्य पशूने खाते हैं, तो ये विशाक्त रसायन मानव स्वास्थे पर बहुत ही बुरा प्रभाव डालते हैं, तथा मनुष्य के अंदर तरहां-तरहां के रोग उत्पन करते हैं। वरा शक्ती बढ़ती है, तता भूमी छिद्र युक्त एवं भुर भुरी हो जाती है, जिससे वाईयू और प्रकाश भूमी के अंदर गहराई तक प्रवेश करते हैं, जिसके कारण भूमी में तापमान एवं आदरता का संतुलन बना रहता है, और फसले मजबूत होती हैं। जैविक खाद में विध्यमान तत्व, खाद्यान के माध्यम से मानव वा पशुपक्षियों की शरीर में पहुँचकर स्वास्थेलाब पहुचाते हैं। जैविक खादों के प्रयोग से फसले अच्छी और मजबूत होती हैं, जिसके कारण उन पर रोगों एवं कीटों का ज्यादा प्रभाव नहीं पड़ता। यदि किसी प्राकर्तिक कारण वर्ष कीटों वा रोगों का प्रभाव अगर पड़ता भी है, तो गौमूत्र एवं औशधिय वनस्पतियों के घूल के छिड़काव करने से फसलों को रोग एवं कीटों से बचाया जा सकता है। गौ